राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक भोले भाले किसान की शिव भक्ति की कथा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक नगर में भगवान शिव का बहुत ही भव्य और प्राचीन मंदिर था, जहां से हर वर्ष शिवरात्रि पर दूर दूर से भक्तजन शिव जी के दर्शन के लिए आते रहते थे। एक दिन भगवान शिव का महाशिवरात्रि का पर्व आया और मंदिर के परिसर में भक्तों की बहुत बड़ी भीड़ थी। तभी आकाश में अचानक बिजलियां हुई और सोने का एक थाल जमीन पर उतरा। उसी के साथ भविष्यवाणी हुई कि जो कोई भगवान शंकर का सच्चा भक्त और प्रेमी होगा उसी को यह थाल मिलेगा। अब जब थाल मंदिर में उपस्थित सभी लोगों ने यह भविष्यवाणी सुनी तो धीरे धीरे सभी इकट्ठे हो गए। जो लोग मंदिर की व्यवस्था देखते थे, कोई भगवान का श्रृंगार करता था, कोई मंदिर की साफ सफाई करता था, सबसे भक्त थे, तो उन्हें पूरा विश्वास था कि वह थाल उन्हें मिलेगा। इसलिए वे सबसे आगे आकर खड़े हो गए। सबसे पहले मंदिर के पुजारी जी आए और बोले, देखिए, मैं प्रतिदिन महादेव का अभिषेक करता हूँ, पूजा पाठ, कथा, आरती करता हूँ। मैं भोले बाबा का सबसे सच्चा भक्त हूँ, इसलिए भोले बाबा के सबसे ज्यादा पास रहता हूँ, सबसे ज्यादा समय भोले बाबा के साथ बिताता हूँ, इसलिए थाल मुझे मिलना चाहिए। इतना कहकर पंडित जी ने थाल उठाने के लिए जैसे ही आगे बढ़े, थाल पीतल का हो गया। यह देखकर पंडित जी शर्म के मारे बहुत लज्जित हुए। उन्होंने थाल उसी स्थान पर रख दिया और वहां से चुपचाप निकल गए। इसी प्रकार मंदिर में जितने भी लोग थे, धीरे धीरे सब थाल के पास आए कि देखते हैं कि इनमें कौन सच्चा भक्त था। सबने थाल को छुआ, लेकिन थाल सोने की जगह पीतल का बन गया। अब किसी कोई भी सच्चा भक्त नहीं था। इसके बाद उस नगर के राजा का आगमन हुआ। राजा साहब आगे आए और बड़े घमंड में कहने लगे, मैंने तो महादेव का मंदिर बनवाया है, बड़ा बहुत ज्यादा दान दक्षिणा दी है, इसलिए थाल तो मुझे ही मिलना चाहिए। इतना कहकर राजा आगे बढ़े और थाल को उठाया। जैसे ही राजा ने थाल को उठाया, थाल तांबे का हो गया। यह देखकर महाराज भी शर्म से झुक गया। उनका आंखें जमीन से ऊपर नहीं उठ रही थी, उनकी नजरें झुक गईं और थाल को उसी स्थान पर रखकर एक तरफ खड़े हो गए।
अब जो राजा ने सारे नगर में मुनादी करवा दी कि बारी बारी से सब थाल को हाथ लगाएं, देखते हैं कि कौन सच्चा शिव भक्त है। उसके बाद एक से बढ़कर एक दानी, महात्मा, भक्त, सिद्ध, साधु, संत सब आए। सबने थाल को उठाया, लेकिन किसी के हाथ में कुछ भी नहीं लगा, क्योंकि सोने का थाल वह सबके हाथों में लगते ही तांबे या पीतल का बन जाता। इससे यह साबित हो गया कि कोई भी सच्चा शिव भक्त नहीं है। अब मुनादी हो गई थाल को जो शिव मंदिर में रख दिया कि जो भी लोग शिव मंदिर में आएंगे उन्हें एक बार जरूर शिव के इस थाल से छुआया जाएगा, ताकि कौन शिव भक्त है, इसलिए कि कौन सच्चा शिव भक्त है। उसी समय एक किसान का आगमन हुआ। वो बेचारा महीनों के बाद आज जो है इस मंदिर में पहुंचा था शिव जी के दर्शन करने के लिए। गरीबी और गृहस्थी के बोझ तले दिन रात खेतों में मेहनत कर मजदूरी करके अपना और अपने परिवार का गुजारा करता था। अभी रास्ते में आ ही रहा था कि कोई भिखारी उसे मिल गया और कुछ खाने को मांगने लगा। इस किसान को उस पर दया आ गई और जो अपने लिए रास्ते में खाना लाया था कि रास्ते में भूख लगेगी तो खा लूंगा, उसने वह खाना भी उस भिखारी को दे दिया। थाल के बारे में इसने भी सुना था, लेकिन इसने उसे अनसुना कर दिया और उस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। वह तो सिर्फ भगवान महादेव के दर्शन करने आया था। कई महीनों सालों बीत जाते थे, उस बेचारे को कभी मौका नहीं मिलता था। अब भी कई दिन पैदल यात्रा करके वह इस मंदिर में पहुंचा था, इसलिए वह सीधा मंदिर में गया और महादेव का पूजन करके बाहर आ गया। परिक्रमा करके वह अपने घर जाने के लिए निकलने ही वाला था कि तभी पीछे से मंदिर का पुजारी बोला, भाई तुम भी यह थाल उठाकर देख लो, हो सकता है तुम ही वह सच्चे भक्त हो जिसके लिए ये थाल आया है। अब वह किसान कहने लगा कि भैया क्यों मेरा मजाक बना रहे हो। किसान ने उससे कहा, भाई मैं तो कभी जो पूजा पाठ भी नहीं करता, महीने में साल छह महीने में एक आध बार मंदिर आ पाता हूँ। मैं काहे का सच्चा भगत हूँ, मुझे तो अपने घर के काम से ही फुर्सत नहीं मिलती है। दिन रात खेतों में काम करता हूँ, मेहनत मजदूरी करता हूँ, उसके बाद जाके अपना और अपने बच्चों का पेट भरता हूँ। मैं तो भगवान का नाम भी नहीं जपता, तो फिर मैं काहे का सच्चा शिव भक्त हूँ। क्यों भैया मेरा मजाक बना रहे हो, रहने दो, मुझे जाने दो, बहुत देर हो रही है, मुझे थाल नहीं चाहिए।
वह अजनबी किसान की ऐसी बातें सुनकर पुजारी ने कहा, देख लो भैया, एक बार छू कर देख लो, इसमें तो कुछ नहीं है। राजा की जो राजा ने घोषणा करवाई है कि कोई भी इस मंदिर में आए तो बिना थाल को छुए हुए नहीं जाए। अब किसान ने सोचा कि चलो देख लेता हूं, जब राजा की बात है। तो वह किसान जो है अंदर गया और उस थाल को हाथ लगाया। उस थाल को जैसे ही किसान ने हाथ लगाया तो थाल जो उस पुजारी का तो आश्चर्य का ठिकाना ही नहीं रहा। लोगों के बहुत आग्रह करने पर उस किसान ने हाथ तो लगा दिया। जैसे ही उसने थाल को उठाया, सोने का थाल रोशनी से चमचमाने लगा। यह देखकर लोगों में खुशियों की लहर दौड़ गई। सभी लोग उसके जय जयकारे लगाने लगे और पूछने लगे, भाई तुम ही सच्चे भक्त हो, अब हमें भी बता दो कि आप कैसी भक्ति करते हो जिससे महादेव तुमसे इतने प्रसन्न हैं। किसान बोला, भाई मैं कोई भक्ति नहीं करता, मैं तो केवल दिन भर खेतों में काम करता हूँ, थोड़ा समय निकाल कर जरूरतमंद लोगों की मदद करता हूँ, उसके अलावा मैं कोई विशेष कार्य नहीं करता हूँ। लोग पूछने लगे, तुम लोगों की मदद क्यों करते हो? वह हंसते हुए बोला, सगुन मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे दिल को बहुत खुशी महसूस होती है। दूसरे के चेहरे पर मुस्कान देखकर मुझे जो आनंद और खुशी होती है उसे मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। शायद यही कारण है कि महादेव मुझसे खुश हैं। इसलिए दोस्तों, हमेशा याद रखें, सत्कर्म का आरंभ भी आनंद से होता है और अंत भी आनंददायक होता है। दुष्कर्म करने का आरंभ भी दुख होता है और अंत भी दुखदायक होता है। आप सैकड़ों मील की यात्रा करके भी दूसरों का दिल दुखाते हैं तो आपकी वह तपस्या साधना महादेव का दर्शन से ही धुलने की धूल के बराबर होती है। क्योंकि आप कहीं भी पूजा पाठ, कोई केदारनाथ जा रहा है, कोई बनारस जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, लेकिन घर वो लोग क्या है, रास्ते में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, किसी को धक्का मार रहे हैं, किसी को कुछ कर रहे हैं, उस तरीके से भगवान की पूजा नहीं है। भगवान तो सच्चे निश्चल सच्चे दिल वाला होता है, जो निश्चल भक्ति भाव करता है उसी से खुश होते हैं। भगवान किसी आडंबरी दिखावों से खुश नहीं होते, वो तो बस उन्हें दिल से, सच्चे दिल से जो याद करता है उसी में खुश हो जाते हैं और उसी को दर्शन भी देते हैं। राधे राधे दोस्तों।